हेलो एवरीवन, तो देखिए आज हम superposition theorem की हेल्प से इस सर्किट में जो यहाँ पर ये 6 ओम का रेजिस्टेंस है, यहाँ से कितनी करंट फ्लो करती है उसको निकालेंगे। ठीक है, जब हमारे सर्किट में दो सोर्स लगे, एक हमारे पास 24 वोल्ट का सोर्स है, वोल्टेज सोर्स है, और एक हमारे पास 4 एम्पियर का करंट सोर्स है। यानी जब ये दो सोर्स लगे होंगे तो उस टाइम पर इन दोनों सोर्स की हेल्प से यहाँ पर इस 6 ओम रेजिस्टेंस में कितनी, या फिर ये जो हमारे पास सर्किट होता है ना, इस सर्किट में जब ये दो सोर्स लगे होंगे तो इस 6 ओम रेजिस्टेंस से कितनी करंट तब फ्लो करेगी। समझ में आ रहा है? तो superposition theorem में क्या होता है कि सबसे पहले हम एक सोर्स को लेते हैं और बाकियों को जीरो कर लेते हैं। मान लीजिए कि सबसे पहले हम 24 वोल्ट का सोर्स लेंगे और बाकी जो सोर्स हैं, जैसे हमारे पास 4 एम्पियर का यहाँ पर करंट सोर्स है, तो इसको हम जीरो करते हैं। तो करंट सोर्स को जीरो करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसको ओपन करना पड़ता है यहाँ से। ठीक है, तो चलिए इस तरीके से यहाँ पर फिर से सर्किट को बनाते हैं। एक यहाँ पर हमारे पास 24 वोल्ट का सोर्स है, इसको हम इसी तरीके से रखेंगे। यहाँ से एक रेजिस्टेंस है, इसको भी इसी तरीके से रखते हैं, और ये वाला रेजिस्टेंस इसको भी इसी तरीके से रखते हैं। अब ये वाला जो रेजिस्टेंस होगा यहाँ पर देखो, जब हम करंट सोर्स को यहाँ से ओपन कर देंगे ना, तो इस वाले रेजिस्टर से तो कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगी, क्योंकि आगे तो ये ओपन है। तो ओपन सर्किट में कोई करंट फ्लो नहीं करती है। तो जो भी इस 24 वोल्ट से करंट फ्लो करेगी वो इस वाले सर्किट में, मतलब इतने, इतना जो सर्किट बचेगा इसमें ही हमारे पास फ्लो करेगी, जो कि हमने यहां पर बनाया है। देखो 24 वोल्ट और यहां पर था 6 ओम का रेजिस्टेंस और ये था 6 ओम का यहां पर रेजिस्टेंस। तो जो भी करंट फ्लो करेगी वो इस तरीके से फ्लो करेगी। समझ में आ रहा है? तो हमें निकालना है इस 6 ओम रेजिस्टेंस में कितनी करंट फ्लो करती है। समझ में आ रहा है? इस सोर्स की हेल्प से सबसे पहले 24 वोल्ट सोर्स से यहां से कितनी करंट फ्लो करेगी, तो जो करंट यहां से फ्लो करेगी वही यहां से फ्लो करेगी, है कि नहीं है? क्योंकि हमें पता है भाई करंट होती है आई बराबर होता है V divided by R. तो V तो हमें पता है कितना है, 24 वोल्ट, तो 24 लिखेंगे। और रेजिस्टेंस में क्या हो जाएगा, ये सीरीज में कनेक्टेड है तो 6 प्लस 6 कितना हो जाएगा, 12, तो 12 लिखेंगे, तो 12 दूने 24। तो करंट जो हमारे पास यहां से 24 वोल्ट से फ्लो करेगी वो हमारे पास कितनी है, 2 एम्पियर की करंट है। मतलब यही 2 एम्पियर की करंट इस वाले रेजिस्टर से भी फ्लो करेगी और इस वाले रेजिस्टर से भी फ्लो करेगी। तो हमें पता लग गया कि जब हमारे सर्किट में 24 वोल्ट का सोर्स लगा होगा तब हमारे इस वाले रेजिस्टर से, इस 6 ओम रेजिस्टर से कितनी करंट फ्लो कर रही है, 2 एम्पियर की करंट फ्लो कर रही है।
ठीक है, इसको हम समझने के लिए रख लेते हैं I one. ठीक, अब हम क्या करते हैं कि ये जो हमारे पास 24 वोल्ट का सोर्स लगा है इसको हम जीरो करते हैं और ये वाला करंट सोर्स लेकर चलते हैं। ठीक है, तो इस वाले करंट सोर्स से देखेंगे कि जब हमारे सर्किट में ये वाला जो सोर्स लगा होगा तो तब हमारे इस रेजिस्टर से, इस 6 ओम रेजिस्टेंस से कितनी करंट फ्लो करेगी। तो इसको हमने जीरो करना है वोल्टेज सोर्स को, तो जीरो करने के लिए हम क्या करते हैं, वोल्टेज सोर्स को जीरो करने के लिए हमें इसको डायरेक्ट करना पड़ता है, मतलब शॉर्ट करना पड़ता है। तो चलिए यहाँ पर फिर से ड्रॉ करते हैं। यहाँ पर मान लीजिए कि हमने इसको शॉर्ट कर दिया 24 वोल्ट सोर्स को, और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था, यहाँ पर एक और रेजिस्टेंस था, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस लगा था, और यहाँ से था हमारे पास करंट सोर्स जो कि था 4 एम्पियर का। ठीक है, और ये वाले जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है वो है 6 ओहम, इसकी भी है 6 ओहम, और इस वाले रेजिस्टेंस की रेजिस्टर की वैल्यू भी कितनी है, 6 ओहम। ठीक है, अब देखो हमने इस वाले रेजिस्टेंस से निकालना है कि भाई यहाँ से कितनी करंट फ्लो करेगी जब ये वाला सोर्स कनेक्टेड होगा हमारे सर्किट में। तो देखो ये जो 4 एम्पियर की करंट है ना वो इस तरीके से फ्लो करते हुए यहाँ पर पहुंचेगी, और यहाँ से देखो दोनों रेजिस्टेंस की वैल्यू सेम है, 6 ओहम और 6 ओहम, इसलिए ये जो 4 एम्पियर की करंट यहाँ पर पहुँचने के बाद इक्वली डिवाइड होगी, मतलब यहाँ से भी 2 एम्पियर की करंट फ्लो करेगी और इस वाले रेजिस्टर से भी 2 एम्पियर की करंट ही फ्लो करेगी, क्योंकि ये सेम वैल्यू है इनकी। समझ में आ रहा है? तो देखो हमें पता लग गया कि भाई जब हमारे पास सर्किट में 4 एम्पियर का करंट सोर्स लगा होगा तो इस वाले रेजिस्टर से 6 ओहम रेजिस्टर से 2 एम्पियर की करंट फ्लो करेगी, और इसको हम नाम दे देते हैं कि आई टू है। आई टू कितनी मिली हमें, 2 एम्पियर मिली। तो देखो जब हमारे पास 24 वोल्ट का सोर्स लगा था तो हमें मिली 2 एम्पियर की करंट, और जब हमारे पास 4 एम्पियर की करंट सोर्स ल-, मतलब था तो तब हमें कितनी मिली करंट, 2 एम्पियर की करंट मिली। तो टोटल जब हमारे पास ये दोनों सोर्स हमारे सर्किट में लगे होंगे तो दोनों से कितनी करंट यहाँ पर फ्लो करेगी। देखो डायरेक्शन तो सेम है, इस वाले सोर्स से भी करंट इस तरीके से फ्लो करते हुए नीचे के लिए जाएगी, और यहाँ से करंट सोर्स की डायरेक्शन देखो ये एरो इंडिकेट कर रहा है ना करंट की डायरेक्शन, तो इसी तरीके से करंट फ्लो करेगी, तो दोनों की डायरेक्शन क्या होगी, डाउन साइड होगी, इसलिए दोनों करंट क्या हो जाएँगी, ऐड हो जाएँगी, मतलब I one plus I two. तो I one हमें मिली 2 एम्पियर प्लस आई टू भी हमें मिली 2 एम्पियर, तो टोटल करंट जो फ्लो करेगी इस वाले रेजिस्टर से जब हमारे दोनों सोर्सेज कनेक्ट होंगे तो टोटल करंट कितनी मिली हमारे पास, 4 एम्पियर की मिली। ठीक है, सो I hope कि आपको ये क्लियर हो चुका होगा। So thank you very much.